Hey everyone, welcome back to my YouTube channel PathShala. आज जो पोएम हम करने जा रहे हैं उसका नाम है how to paint a water lily, जिसे Teg Hughes ने लिखा था और इसे पब्लिश 1960 में कराया गया था। Ted Hughes का लाइफ पीरियड 1930 से 1998 का था। वह एक ब्रिटिश राइटर थे जिन्हें 1984 में पोइट लॉरेट बनाया गया था। Ted Hughes के नोटेबल वर्क्स थे the hawk in the rain जो 1957 में पब्लिश हुआ, सिलेक्टेड पोएम्स जो 1972 में पब्लिश हुई और केव बर्ड्स जो 1975 में पब्लिश हुई। यह पोएम एक्सप्रेस करती है एक आर्टिस्ट की स्ट्रगल को। इस पोएम में ह्यूग्स नेचर की केओटिक और ब्यूटीफुल साइड को शो करता है और एंड में आर्टिस्ट जो इस कन्फ्लिक्ट में था कि वो वॉयलेंस को शो करे या पीस और ब्यूटी को, तो एंड में वो पीस और ब्यूटी को पेंट करता है, क्योंकि ये ह्यूमन नेचर में है कि हम अगली चीजों को डिसरिगार्ड कर देते हैं। तो चलिए अब पोएम को पढ़ते हुए हम उसे समझते हैं। A green level of lily leaves roofs the ponds, chamber and paves, the flies furious arena. Study these the two minds of this lady. इन दो कपलेट्स में पोइट water lily के बारे में बताता है। वो उसकी ब्यूटी को डिस्क्राइब करता है। पहले पोइट water lily को स्प्लेंडेड और ब्यूटीफुल बताता है, लेकिन फिर वो उसके अराउंड फ्लाइज को देखता है जिन्हें वो फ्यूरियस अरीना से डिस्क्राइब करता है। अरीना मीन्स लड़ाई करने की जगह। यहाँ ये इमेजरी इस्टेब्लिश करती है कि स्पीकर के पॉइंट ऑफ व्यू में नेचर एक कॉम्प्लेक्स बॉडी है। पोइट लिली फ्लावर्स की ब्यूटी से इतना अट्रैक्टेड है कि वो उसे नेक्स्ट लाइन में डिस्क्राइब करता है कि उसकी लीव्स पोन्ड के चैम्बर को कवर कर रही है। water lily यहाँ अपने ब्यूटीफुल और नर्चर एस्पेक्ट में नेचर को सिंबलाइज कर रही है। हालांकि फ्लाइज के फ्यूरियस आरेना का मेंशन जिसे वाटर लिलीज ने बनाया है वो नेचर के टेरिफाइंग एस्पेक्ट को भी शो कर रहा है। इन कपलेट्स में रिमार्केबल इसकी फोर्थ लाइन है। यहाँ पर्सोनिफिकेशन का यूज किया गया है। पर्सोनिफिकेशन मीन्स किसी नॉन लिविंग थिंग को ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ दिखाना। यहाँ water lily को पर्सोनिफाई किया गया है एक लेडी में जिसके दो माइंड है। ये टू माइंड्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं नेचर की दो अपोजिट साइड्स को, जो है क्रिएटर और डिस्ट्रॉयर। आगे पोइट कहता है कि first observe the air's dragonfly that eats meat, that bullets by, और stands in space to take aim, others as dangerous comb the hum.
पोइट एक water lily को पेंट करने की ट्राई कर रहा है, लेकिन ड्रैगन फ्लाइज के कारण बार बार उसका ध्यान डाइवर्ट हो रहा है। यहाँ पोइट water lily की ब्यूटी की बात नहीं कर रहा है, या वो उन ड्रैगन फ्लाइज या नेचर की अदर साइड जो डिस्ट्रॉइंग है उसकी बात कर रहा है। पोइट कह रहा है कि वो ड्रैगन फ्लाइज water lily के अराउंड जो छोटे छोटे इंसेक्ट्स हैं उनको खा रहे हैं। वो फ्लाई करते हुए एम करते हैं और बुलेट की तरह उनका शिकार करते हैं। यह नेचर के प्रेडेटर और प्रे या वीक और स्ट्रॉन्ग के कॉन्सेप्ट को दिखाया गया है। पोइट आगे कहता है कि under the trees there are battle shouts and death cries everywhere hereabouts, but inaudible so the eyes praise to see the colours of these flies. Poet यहाँ लिलीज की सेरिन इमेज को पीछे छोड़ देता है और नेचर की वॉयलेंट इमेजरी को शो करता है, जिसमें ड्रैगन फ्लाइज मीट खा रहे हैं और अदर इंसेक्ट्स को अपने खाने के लिए टारगेट कर रहे हैं। इस स्टेंजा में water lily का कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है। यहाँ पोएम एंटायरली नेचर की वॉर लाइक एक्टिविटीज पर फोकस कर रही है। यहाँ पोएम में वॉयलेंस को शो किया गया है। इस स्टेंजा में पोइट ने वॉर लाइक वर्ड्स को भी यूज किया है, जैसे डेथ क्राइज और बैटल शाउट्स। लेकिन बैटल फील्ड की ये क्राइज और शाउट्स इनऑडिबल है, लेकिन पोइट की सेंसिबिलिटी इसे सेंस कर रही है और हेल्प कर रही है उसे नेचर के इस वॉयलेंस को रिप्रेजेंट करने में। यहाँ इस सीन में ऑडिटरी इमेजरी का हैवी यूज रिप्रेजेंट कर रहा है कि पोइट का उसकी सराउंडिंग का पर्सपेक्टिव बस विजुअल नहीं है, वो कंप्लीटली सेंसरी है। आगे पोइट कहता है कि rainbow their arcs spark or settle cooling like beads of molten metal. Poet यहाँ रिकमेंड करता है कि ऑब्जर्वर को उन फ्लाइज के चेंजिंग कलर्स को देखना चाहिए जो रेनबो आर्क्स बना रहे हैं और उनके sparkling actions still violent activities को सजेस्ट कर रहे हैं। यहाँ मोल्टन मेटल का जस्टापोजिशन अगेन नेचर के डुअल एस्पेक्ट को सजेस्ट कर रहा है। आगे पोइट कहता है कि through the spectrum think what worse is the pond beds matter of course, prehistoric be dragon times crawled at darkness with Latin names, have evolved no improvements there, jaws for heads the set stare. Poet अब आगे पॉन्ड के सरफेस के नीचे जो रूथलेस चीजें हो रही है उन्हें शो करके नेचर के मोर सिनिस्टर एस्पेक्ट को शो कर रहा है, और ये सब लिंक्ड है माइंडलेस किलिंग्स और वॉर से जो प्री हिस्टोरिक टाइम्स में ह्यूमन हिस्ट्री में मेंशन्ड है।
पोइट ने एक लाइन में लेटिन नेम्स कहा है, जिससे वो रेफर कर रहा है रोमन हिस्ट्री को। पोइट कह रहा है कि यह वॉयलेंस रोमन टाइम से अभी प्रेजेंट टाइम में भी कंटिन्यू है। वॉयलेंस हमेशा यूनिवर्सल रहा है। पोइट इन लाइंस में डार्क टोन का यूज करता है पॉन्ड के सरफेस के नीचे की मिस्ट्री को शो करने के लिए। यहाँ प्री हिस्टोरिक टाइम के क्रिएचर्स एक तरह से टाइमलेस फ्लूइड में फ्रीज हो गए हैं। उनके अंदर कोई इवोल्यूशन नहीं हुआ है और प्रिमिटिव अपीयरेंस अगेन सजेस्ट करता है आइसोलेशन को। पोइट आगे कहता है कि ignorant of age as of hour, now paint the long necked lily flower, which deep in both worlds can be still as a painting trembling hardly at all, though the dragonfly all right, whatever horror nudge her wrought. यहाँ पोइट काफी सरप्राइज है जो उसने देखा और जो एक्सपीरियंस किया है उससे। फाइनली वो water lily को पेंट करने को तैयार होता है। नेचर की इतनी कॉम्प्लेक्सिटी से वो घिरा है और जिसे water lily जो सरफेस पर फ्लोट कर रही है ने कवर कर रखा है। पोइट आगे कह रहा है कि water lily को पेंट करने के लिए उसे दोनों वर्ल्ड में डीपली जाना होगा और उसे समझना होगा, लेकिन ऐसा करते टाइम पोइट को यह भी ध्यान रखना होगा कि नेचर एक पेंटिंग की तरह स्टिल भी दिख सकता है और एक लिबरल वर्ल्ड जो बहुत डेप्थ में है और जो बहुत पावरफुल है इसके सरफेस के नीचे ही रहता है। पूरे पोएम में water lily गुड और एविल के डिस्टिंक्शन के बीच रही है। इसकी एक साइड ब्यूटीफुल और पीसफुल है, वहीं दूसरी साइड हॉरिफिक और वायलेंट है। Water lily यहाँ टाइम और हिस्ट्री से ऊपर एग्जिस्टेंस के दोनों एस्पेक्ट्स को सिंबलाइज कर रही है। लास्ट थर्ड कपलेट की सेकंड लाइन में लॉन्ग नेक्ड लिली फ्लावर है, जो दोनों वर्ल्ड्स ब्यूटी और फ्रेगिलिटी और वॉयलेंस के को एग्जिस्टेंस को सजेस्ट कर रहा है। तो चलिए पोएम की थीम को समझते हैं। पोएम की थीम है इंटरकनेक्टेडनेस। यह पोएम कुछ सेट ऑफ पिक्चर्स और इमेजरी शो करती है जो इवोक करती है नेचर की ब्यूटी को उसकी दोनों वॉयलेंट और काम फॉर्म में। ह्यूग्स की पोइटिक फिलोसफी थी कि नेचर की बस आउटर ब्यूटी को शो नहीं करना चाहिए। उसके पॉइंट ऑफ व्यू में नेचर एक कॉम्प्लेक्स थिंग है जो पोजेस करती है बोथ ब्यूटी और टेरर को, और वो एग्जिस्टेंस की इस डुअलिटी को अपनी पोएम्स में पोर्ट्रे करना चाहता है। स्पीकर अटेम्प्ट करता है कैनवास पर water lily की विजुअल इमेज को कैप्चर करने की, और इसे कैप्चर करते हुए वो उसकी ब्यूटी की कंट्रास्टिंग साइड को देखता है जो वाइल्डनेस और वॉयलेंस को शो कर रही है। Water lily यहाँ नेचर के दो इंटरकनेक्टेड लेकिन कॉन्ट्रेरी एस्पेक्ट को शो कर रही है। फर्स्ट, पॉन्ड के सरफेस पर काफी सारी वाटर लिलीज फ्लोट कर रही है जो दिखने में काफी क्वाइट, सूदिंग और पीसफुल लग रही है, लेकिन वहीं उस क्वाइटनेस के साथ ही फ्लाइज की बैटल्स नेचर की वॉयलेंट और डिस्टर्बिंग साइड को शो कर रही है।
और इसी के साथ हमारी पोयम खत्म हो जाती है। So thank you guys, that's it for today. Don't forget to like, share and comment on the video and subscribe our channel.